Hello friend, मैं हूं आपका होस्ट दोस्त आदर्श, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। IGNOU ने जून 2021 के लिए submission of project, dissertation, field work, journal और इंटर्नशिप रिपोर्ट के लिए ऑनलाइन पोर्टल रिलीज़ कर दिया है। अब IGNOU के जो भी प्रोजेक्ट डाइसर्शन होंगे वो सब ऑनलाइन मोड में सबमिट होंगे। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इंडिया में कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़ रहे हैं, तो IGNOU के जितने भी रीजनल सेंटर होते हैं, हेडक्वार्टर होते हैं, वो सब अभी बंद है। तो आपको ऑनलाइन मोड में ही अपना project dissertation field work submit करना होगा। और इस वीडियो के एंड में हम ये भी बात करेंगे कि आप जो आपके प्रोजेक्ट का अप्रूवल होता है वो ऑनलाइन मोड में आप कैसे ले सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, किसी भी वेब ब्राउज़र में IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेना है, IGNOU dot A C dot in. जैसे ही आप IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएगा तो आपको नीचे क्रॉल डाउन करना है। तो जैसे ही आप नीचे क्रॉल डाउन कीजिएगा तो आपको अलर्ट सेक्शन में ऊपर ही एक नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा, online link for submission of final project dissertation. तो जैसे आप इस लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस डाउनलोड होके आ जाएगा। तो देखिए इसमें IGNOU ने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए हैं, आज हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले ये जो पोर्टल है आपको इसमें असाइनमेंट और synopsis को अपलोड नहीं करना है। आपका जो synopsis होता है उसका अप्रूवल आपको कैसे मिलेगा ये मैं इस वीडियो के एंड में बात करूंगा, ठीक है। और इसका लास्ट डेट क्या है, थर्टी फर्स्ट मई ट्वेंटी इक्कीस तक आपको इस पोर्टल पर अपना प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो होता है और इंटर्नशिप होता है और जो Field Work होता है उसको सबमिट कर देना है, ठीक है। तो जो इसमें पहला पॉइंट है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए इसमें जो आपका पहला पॉइंट है उसमें बताया गया है कि आप जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट को सबमिट कीजिएगा तो उसके साथ आपका अप्रूव्ड प्रोजेक्ट प्रपोजल भी होना चाहिए। वो जो लेटर मिलता है जब आपका synopsis आप सबमिट करते हैं और अप्रूवल का जो लेटर मिलता है वो भी होना चाहिए, ठीक है। दूसरे में आपको बताया गया है कि जब आप अपना फाइनल प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट कीजिएगा तो उसमें आपका synopsis होना चाहिए, बायोडाटा होना चाहिए, ठीक है। और synopsis और बायोडाटा पे जो स्टूडेंट है उनका सिग्नेचर होना चाहिए और जो गाइड है उनका सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। जो तीसरा पॉइंट है उसमें बताया गया है कि जो आप डिजिटल कॉपी ऑनलाइन मोड में लोड कीजिएगा वो अच्छे से स्कैन होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, ब्लर नहीं होना चाहिए, सीक्वेंस में होना चाहिए, जो करेक्ट सीक्वेंस होता है वन टू थ्री फोर फाइव वैसे होना चाहिए। पेज को जो होता है वो एक ही मतलब मोड में होना चाहिए, मतलब लैंडस्केप में होना चाहिए, ठीक है। लैंडस्केप चाहे पोर्ट्रेट, तो किसी एक, एक मोड में होना चाहिए, ठीक, सेम। और जो पेज का लाइट होगा वो डिम नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब आपको अच्छे से स्कैन करके सेंड करना है, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए अगले पॉइंट में बताया गया है कि जो आप अपना पीडीएफ बनाइएगा वो आपको सिंगल पीडीएफ में बनाना है और उसमें क्या-क्या होना चाहिए, उसमें title of project report, dissertation, internship, field work, आपका जो भी होगा, डाइसर्शन हो, इंटर्नशिप हो, Field Work हो या प्रोजेक्ट रिपोर्ट हो, उसका टाइटल होना चाहिए, आपका नाम होना चाहिए, आपका प्रोग्राम कोड किसमें आप बी सी एम से क्या कर रहे हैं, इनरोलमेंट नंबर, आप किस रीजनल सेंटर से उसका कोड, ठीक है, आपने किस कोर्स के लिए बनाया उसका कोर्स कोड, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ये सब होना चाहिए, ठीक है, करेक्ट ऑर्डर में। और बताया गया है कि जब आपका ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट हो जाएगा, इसके लिए जो वाइवा होगा उसके लिए आपको अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट पर जाना है, उधर ही आपको इसका नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। और चलिए लास्ट में हम बात कर लेते हैं कि आपको आपका जो synopsis का approval होता है वो कैसे मिलेगा। तो देखिए यहाँ फोर्थ नंबर पॉइंट में साफ बताया है कि आपको आपका जो synopsis का है उसका approval कैसे मिलेगा। आपको क्या करना है, IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे रीजनल नेटवर्क में जाना है और वहाँ पर आपको ईमेल आईडी मिल जाएगा सब रीजनल सेंटर का। तो आप जिस भी रीजनल सेंटर में पढ़ते हैं उसकी ईमेल आईडी पर जाना है, आपको अपना synopsis का स्कैन कॉपी करके मतलब वहाँ पे सेंड करना है और उनको बोलना है कि इसको अप्रूव करके मुझे approval लेटर स्कैन फॉर्म में दे दीजिए, ठीक है। तो आपको ईमेल करना है अपने पर्टिकुलर आरसी में। तो हम आपको बताते हैं कि आपको आपके आरसी का ईमेल आईडी कहाँ से मिलेगा। ईमेल आईडी के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है और आपको यहाँ पर जो मेनू होता है उसको टैप करना है। मेनू को टैप करने के बाद आपका जो रीजनल नेटवर्क होता है आपको उस पर जाना है। रीजनल नेटवर्क, जैसे ही आप रीजनल नेटवर्क पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएगा, स्टडी सेंटर और रीजनल सेंटर। तो आपको रीजनल सेंटर वाला जो ऑप्शन होता है उस पर जाना है। जैसे आप रीजनल सेंटर के ऑप्शन पर जाइएगा तो आपको यहाँ पे सेकंड में मिल जाएगा रीजनल सेंटर वेबसाइट, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने IGNOU में जितने भी रीजनल सेंटर होते हैं उन सब का ईमेल आईडी देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप अपने पर्टिकुलर रीजनल सेंटर पर क्लिक करके आप उसका ईमेल आईडी जान जाइएगा और ईमेल आईडी जानने के बाद आप अपने synopsis का स्कैन कॉपी उनको सेंड कर दीजिएगा और कुछ दिन में आपको आपका जो synopsis होता है उसका approval लेटर सेंड कर देंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन स्टूडेंट को जिनको अपने प्रोजेक्ट का approval लेने में दिक्कत हो रही थी। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Till then bye bye.